हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम लेकर आए हैं BA 1st semester अर्थशास्त्र फर्स्ट पेपर का दूसरा पार्ट। जैसा कि हम जानते हैं कि फर्स्ट पेपर में जो शीर्षक लिया गया है वो है व्यष्टि अर्थशास्त्र, माइक्रो Economics. इसके पहले चैप्टर में हमें समझना था अर्थशास्त्र की परिभाषा, अर्थ, क्षेत्र एवं इसकी प्रकृति के विषय में। पहले वीडियो में हम अर्थशास्त्र की परिभाषा और अर्थ को डिटेल में समझ चुके हैं कि अर्थशास्त्र का मतलब क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है, इसको हम डिटेल में पहले वीडियो में समझ चुके हैं। यदि आपने उसे ना देखा हो तो आप उसे जाकर ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे आपका ये दूसरा वाला वीडियो और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अर्थशास्त्र की प्रकृति के विषय में। इसमें हम देखेंगे कि अर्थशास्त्र की प्रकृति क्या होता है। तो हम जानते हैं कि चूँकि अर्थशास्त्र पढ़ने का मेरा उद्देश्य है कि Economics अर्थ के विषय में समझें, रोजगार के विषय में समझें और जो हमारी अर्थव्यवस्था है उसके विषय में जानें कि अर्थ को कैसे बढ़ाया जा सके, रोजगार को कैसे बढ़ाया जा सके और लोगों के इनकम को कैसे बढ़ाया जा सके। प्रकृति में जो प्रश्न अक्सर पूछा जाता है वो इस प्रकार से आता है, क्या अर्थशास्त्र विज्ञान है अथवा कला, व्याख्या कीजिए। इसकी प्रकृति क्या है। प्रकृति का मतलब होता है कि जो भी हम सैद्धांतिक चीज़ पढ़ते हैं उसकी प्रकृति या तो तार्किक होगी या तो व्यवहारिक होगी। तार्किक है तो विज्ञान से मैच करता है और व्यवहारिक है तो कला से मैच करता है। इसी प्रकार हम अर्थशास्त्र की भी प्रकृति को पहचानेंगे कि इसकी प्रकृति कैसी है। इससे जो प्रश्न बन सकता है वो इस प्रकार से बनेगा कि क्या अर्थशास्त्र विज्ञान है अथवा कला, व्याख्या कीजिए। या अर्थशास्त्र विज्ञान तथा कला दोनों है, इस कथन की व्याख्या कीजिए। या अर्थशास्त्र चयन का विज्ञान है, इसकी व्याख्या कीजिए। इस प्रकार से प्रश्न बन सकता है। तो चलिए इसके उत्तर को देख लेते हैं। अर्थशास्त्र की प्रकृति का अर्थ इस बात से है कि अर्थशास्त्र विज्ञान है अथवा कला या दोनों। प्रकृति का ये मतलब है। इस विज्ञान अथवा कला के रूप को हम कैसे जानें, तो इससे पहले हम इसके अर्थ को समझते हैं कि आखिर विज्ञान क्या है, इसका मतलब क्या है, तभी तो हम इसकी कंपैरिजन, इसकी तुलना अर्थशास्त्र से कर सकते हैं। तो पहले हम देख लेते हैं कि विज्ञान का अर्थ क्या है। वास्तव में विज्ञान का अर्थ हमने हाई स्कूल में भी पढ़ा होगा, कक्षा नौ में भी पढ़ा है। विज्ञान का अर्थ होता है किसी विषय का क्रमबद्ध, सुव्यवस्थित एवं सुसंगठित ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। कि भी, किसी भी विषय का क्रमबद्ध, सुव्यवस्थित एवं सुसंगठित ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। अर्थात केवल तथ्यों को एकत्र करना ही विज्ञान नहीं है। अगर केवल आंकड़ों को हम याद कर लें तो वही विज्ञान नहीं कहलाता है, बल्कि उसको क्रमबद्ध एवं सुव्यवस्थित होना चाहिए। विज्ञान होने के लिए किसी विषय में निम्न बातें होनी चाहिए, जैसे जो भी ज्ञान है वो क्रमबद्ध होना चाहिए, जो भी ज्ञान है वो क्रमबद्ध होना चाहिए, विषय के अपने नियम व सिद्धांत होने चाहिए, दूसरा पॉइंट। तीसरा, ये सिद्धांत कारण और परिणाम के संबंध के आधार पर होने चाहिए, क्योंकि विज्ञान ये बताता है कि प्रत्येक कारण के पीछे एक परिणाम होता है और जो भी परिणाम हमको मिलता है उसके भी पीछे एक कारण होता है। तो कारण और परिणाम में एक विशेष संबंध होता है विज्ञान के अंतर्गत। और चौथा है, ये नियम सार्वभौमिक रूप से सत्य होने चाहिए। विज्ञान के जो भी नियम हैं वो सार्वभौमिक रूप से सत्य हैं। जैसे अगर हम जड़त्व का नियम पढ़ते हैं तो वो पूरे संसार में पूर्णतया सत्य माना जाएगा कि जड़त्व का नियम यही है, चाहे जितने लोग आके अपना तर्क दें। तो विज्ञान का एक निश्चित तर्क होता है और उसका जो भी ज्ञान है वो क्रमबद्ध है, सुव्यवस्थित है और सुसंगठित है। तो ये है विज्ञान का अर्थ। अब चलिए हम इसको अर्थशास्त्र से तुलना करके देखते हैं कि अर्थशास्त्र से क्या मैच करता है, अर्थशास्त्र में ऐसा क्या तार्किक पॉइंट है। अब हम देखते हैं अर्थशास्त्र के विज्ञान होने के पक्ष में तर्क। विज्ञान होने के पक्ष में जो तर्क दिए गए हैं उसको हम देखते हैं। पहला पॉइंट है क्रमबद्ध अध्ययन। तथ्यों को क्रमबद्ध रूप से एकत्रित करने के साथ-साथ उनका वर्गीकरण एवं विश्लेषण अर्थशास्त्र में भी किया गया है। दूसरा है आर्थिक नियमों का प्रतिपादन। जैसे विज्ञान में आर्थिक नियमों का या कुछ मुख्य नियमों का प्रतिपादन किया जाता है, उसी प्रकार अर्थशास्त्र में भी विज्ञान की तरह इसमें भी नियमों का प्रतिपादन किया जाता है जो कारण और परिणाम के संबंध को दर्शाते हैं। तीसरा पॉइंट है प्रयोग व परीक्षण। अर्थशास्त्र में मानव व्यवहार का अवलोकन करके जो परिकल्पना बनाई जाती है उनकी तथ्यों के द्वारा जांच की जा सकती है। चौथा है सार्वभौमिकता। आर्थिक नियम भी वैज्ञानिक नियमों की तरह ही सार्वभौमिक होते हैं, जैसे उपयोगिता ह्रास नियम और उत्पत्ति ह्रास नियम। जैसे विज्ञान में कुछ नियम हैं वो पूरी तरीके से सार्वभौमिक है, उसी प्रकार अर्थशास्त्र में भी कुछ नियम हैं वो भी सार्वभौमिक हैं। उपयोगिता ह्रास नियम। उपयोगिता ह्रास नियम क्या होता है? जो भी वस्तुओं का उत्पादन होता है वो अलग-अलग व्यक्तियों के लिए अलग-अलग प्रकार से उपयोगी होता है। जैसे मान लीजिए हमने साइकिल का निर्माण किया और कोई आदमी बाइक से चलता है, उसके पास बाइक की व्यवस्था है, तो साइकिल उसके लिए उतना उपयोगी नहीं रहेगा। लेकिन अगर कोई आदमी पैदल चलता है तो उसके लिए साइकिल अगर पहली बार मिले तो बहुत ज़्यादा उपयोगी माना जाएगा। ये है उपयोगिता ह्रास का नियम कि जैसे जैसे आदमी आगे बढ़ता है तो किसी वस्तु की उपयोगिता उसके लिए घटती जाती है और एक ही वस्तु अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग प्रकार से उपयोगी हो सकता है। तो ये भी नियम जो उपयोगिता ह्रास का नियम है ये सार्वभौमिक है, यहाँ पर भी वो सबके लिए लागू होता है। इसको डिटेल में हम अगले नेक्स्ट अगले वीडियो में पढ़ेंगे, इसके लिए भी एक अलग से वीडियो लेकर आएंगे। पांचवा है भविष्यवाणी। इसमें भी अन्य विज्ञानों की भांति भावी अनुमान लगाए जा सकते हैं। जैसे विज्ञान में हम किसी सिद्धांत की भविष्यवाणी करते हैं कि इसका परिणाम ये हो सकता है, उसी प्रकार अर्थशास्त्र में भी भविष्यवाणी की जा सकती है। इसमें भी अन्य विज्ञानों की भांति भावी अनुमान लगाए जा सकते हैं। तो वो तो था पक्ष में तर्क कि अर्थशास्त्र को विज्ञान के पक्ष में होने में हम क्या-क्या तर्क दे सकते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि कोई भी सैद्धांतिक परिभाषा हो विज्ञान को छोड़ करके, क्योंकि विज्ञान तो तार्किक ही है, उसके दो डेफिनेशन नहीं हो सकते, लेकिन सैद्धांतिक परिभाषा में अगर पक्ष में कुछ तर्क होते हैं तो विपक्ष में भी होते हैं। पक्ष में तो हम पांच पॉइंट बता चुके हैं, अब विपक्ष में भी देख लेते हैं कि क्योंकि कुछ ऐसे विद्वान हैं जो ये स्वीकार नहीं करते हैं कि अर्थशास्त्र को विज्ञान माना जाए। तो देखते हैं विपक्ष में क्या तर्क दिए गए हैं। कुछ विद्वान अर्थशास्त्र को विज्ञान स्वीकार नहीं करते हैं, उसके कारण निम्नमत हैं। पहला कारण है मत भिन्नता। अलग-अलग विद्वानों के अलग-अलग मत हैं। इसमें आर्थिक सिद्धांतों के संबंध में अर्थशास्त्रियों में मत भिन्नता पाई जाती है, जबकि विज्ञान में सुनिश्चितता पाई जाती है। विज्ञान में अलग-अलग वैज्ञानिक आते हैं तब भी किसी सिद्धांत के विषय में एक सुनिश्चितता होती है, लेकिन यहाँ अर्थशास्त्रियों के बीच एक मत भिन्नता है। तो ये विज्ञान के विपक्ष में एक तर्क है। दूसरा ये है सही भविष्यवाणी करने में असमर्थता। भौतिक एवं रसायन विज्ञान की तरह अर्थशास्त्र सही भविष्यवाणी करने में असमर्थ है। ये किसी भी सिद्धांत की सही भविष्यवाणी नहीं कर पाता। तीसरा है आर्थिक व्यवहार की सही सही माप संभव न होना।
आर्थिक क्रियाओं का सही माप संभव नहीं है। विज्ञान के सारे यूनिट को हम सही सही माप सकते हैं, लेकिन जो आर्थिक क्रियाएं हैं उनकी सही सही माप संभव नहीं है। तो निष्कर्ष ये निकलता है कि अर्थशास्त्र को विज्ञान तो कह सकते हैं, लेकिन ये कमज़ोर विज्ञान है, क्योंकि विज्ञान की पूरी तरीके से शर्तों का पालन नहीं करता है, इसलिए इसको हम कमज़ोर विज्ञान कहते हैं। दूसरा पक्ष है कला का। तो कला के विषय में पहले हम समझ लेते हैं कि कला किसे कहते हैं, कला क्या है। कला उद्देश्यों की प्राप्ति की एक व्यवहारिक तकनीकी है। कला को इंग्लिश में आर्ट कहते हैं। जैसे कहा जाता है कि आर्ट is life, कला ही जीवन है। तो कला का मतलब है कि हम कोई ऐसी व्यवहारिक तकनीकी सीखें, जैसे गाने की कला, डांस करने की कला, मूर्ति कला, जिससे हम जो भी उद्देश्य प्राप्त करना चाहते हैं वो हमें मिल जाए। तो कला उद्देश्यों की प्राप्ति की एक व्यवहारिक तकनीकी है। अर्थशास्त्र को कला भी माना गया है, जिसके पक्ष में भी कुछ तर्क दिए गए हैं। तो चलिए देखते हैं किन किन वैज्ञानिकों ने क्या क्या तर्क दिया है कला के पक्ष में। पक्ष में तर्क। Professor Adam Smith, Ricardo, Mill, Pigou, Marshall तथा कीन्स आदि अर्थशास्त्रियों ने अर्थशास्त्र को कला माना है। इस संबंध में उन्होंने कुछ तर्क भी दिए हैं। जैसे पहला है, मानव कल्याण अर्थशास्त्र का अभिन्न अंग है। मानव कल्याण अर्थशास्त्र का अभिन्न अंग है। अर्थशास्त्र का प्रमुख कार्य कला के रूप में आर्थिक समस्याओं को सुलझाना है, ताकि बेरोजगारी, गरीबी, धन वितरण की असमानता जैसी समस्याओं का हल खोजा जा सके। कला के अभाव में अर्थशास्त्र एक निष्क्रिय देवता के समान है, जिसका सैद्धांतिक महत्व भले ही हो, परंतु व्यवहारिक महत्व शून्य होता है। दूसरा पॉइंट है, व्यवहारिक अर्थशास्त्र का बढ़ता हुआ महत्व इसके कला होने का प्रतीक है। अर्थशास्त्र का जो व्यवहारिक रूप है, इसका महत्व लगातार बढ़ता जाता है, जो ये प्रदर्शित करता है कि ये कला होने का एक प्रतीक है। वर्तमान युग में व्यवहारिक अर्थशास्त्र का महत्व बढ़ गया है। आजकल अर्थशास्त्र के अंतर्गत आर्थिक सिद्धांतों का निर्माण करने के बजाय व्यवहारिक नीतियों के निर्माण व कार्यान्वयन पर अधिक जोर दिया जा रहा है। तीसरा पॉइंट है, आर्थिक समस्याओं की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। कोई भी आर्थिक समस्या विशुद्ध रूप से आर्थिक नहीं होती, जैसा कि डिफिनीशन में भी हमने समझा है।
कि अर्थशास्त्र में जो आर्थिक समस्याएं होती हैं वो असीमित इच्छाओं के कारण होती हैं। कोई भी आर्थिक समस्या पूर्णतया हम ये नहीं कह सकते कि वो आर्थिक ही है, वो और भी कारण हो सकता है उसका। इसलिए ये भी एक पॉइंट है कला मानने का। अब विपक्ष में भी कुछ तर्क दिए गए हैं, कला के विपक्ष में भी, तो उसको देखते हैं क्या दिया गया है। विपक्ष में प्रोफेसर वालरस सीनियर, कोर्नो सुम्पीटर आदि अर्थशास्त्रियों का तर्क है कि अर्थशास्त्र एक विशुद्ध वास्तविक विज्ञान है, उनका व्यवहारिक नीति निर्माण से कोई संबंध नहीं है। कुछ लोगों ने यह भी तर्क दिया है कि अर्थशास्त्र एक विशुद्ध वास्तविक विज्ञान है, उसका व्यवहारिक नीति निर्माण से कोई संबंध नहीं है, अर्थात कला से कोई संबंध नहीं है। और उसके विषय में उन्होंने तर्क भी दिया है। जैसे पहला तर्क है, अर्थशास्त्र का नीति पक्ष उसके वैज्ञानिक पक्ष को कमज़ोर करता है। अर्थशास्त्र का नीति पक्ष उसके वैज्ञानिक पक्ष को कमज़ोर करता है। अर्थशास्त्र द्वारा नीति निर्माण कार्य करने पर उसकी वैज्ञानिक प्रगति समाप्त होने लगती है। और दूसरा पॉइंट है, अर्थशास्त्र अधिक से अधिक अपूर्ण कला का रूप ले सकता है। कुछ विद्वानों ने स्वीकार किया है कि अर्थशास्त्र को यदि कला का रूप देना है तो अधिक से अधिक ये अपूर्ण कला का रूप लेगा, पूर्ण कला का नहीं। कुछ लोगों ने ये माना है कि यदि हम अर्थशास्त्र को कला मान भी लें तो ये एक पूर्णतया कला का रूप नहीं ले पाएगा, ये एक अपूर्ण कला का रूप लेगा। और इससे पहले विज्ञान के भी पक्ष में हमने देखा है कि विज्ञान तो माना जा सकता है, लेकिन इससे भी एक अपूर्ण विज्ञान मानेंगे। तो इस प्रकार हमने देखा कि जो अर्थशास्त्र है वो ना तो पूर्णतया कला को प्रदर्शित करता है, ना तो पूर्णतया कला से मैच करता है और ना पूर्णतया विज्ञान से मैच करता है। तो उपरोक्त सामग्री का अगर हम एनालिसिस करें, विश्लेषण करें, तो हम पाते हैं कि मिश्रित प्रकृति वाली समस्याओं के समाधान में अर्थशास्त्री एक पूर्ण भूमिका निभा सकता है। कोई भी अर्थशास्त्री है तो वो एक मिश्रित प्रकृति वाली समस्याओं का ही समाधान इसमें कर सकता है कि विज्ञान भी इससे मैच करता है कुछ और कला भी इससे मैच करता है कुछ, पूरी तरीके से नहीं। इस प्रकार अर्थशास्त्र विज्ञान व कला दोनों है। अब हम देखते हैं कि अर्थशास्त्र का क्षेत्र क्या है। जैसा कि इसमें टॉपिक चल रहा है माइक्रो Economics, व्यष्टि अर्थशास्त्र, तो उस क्षेत्र में दो अर्थशास्त्र हैं, एक व्यष्टि अर्थशास्त्र और एक व्यापक अर्थशास्त्र। व्यष्टि अर्थशास्त्र को हम माइक्रो Economics या सूक्ष्म अर्थशास्त्र कहते हैं और व्यापक अर्थशास्त्र को मैक्रो Economics या व्यापक अर्थशास्त्र हैं।
माइक्रो का अर्थ होता है सूक्ष्म, बहुत छोटा भाग, जैसे माइक्रोस्कोप मतलब सूक्ष्मदर्शी। इसी प्रकार माइक्रो का अर्थ होता है सूक्ष्म मतलब बहुत छोटा भाग। माइक्रो Economics का मतलब सूक्ष्म अर्थशास्त्र। अब सूक्ष्म अर्थशास्त्र का है तो इसका ये मतलब है हम सीमित अर्थशास्त्र का अध्ययन करते हैं। इसके अंतर्गत हम अर्थव्यवस्था का समग्र अध्ययन न करके अर्थव्यवस्था के विशिष्ट आर्थिक इकाइयों अथवा व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन करते हैं। इसके अंतर्गत एक वस्तु, एक फर्म या किसी एक उपभोक्ता का अध्ययन करते हैं। कुछ विद्वानों ने इसकी परिभाषा भी अपने अनुसार दी है, जैसे प्रोफेसर हेंडरसन एवं त्वांट। इन्होंने कहा है कि विशिष्ट या सूक्ष्म अर्थशास्त्र में व्यक्तियों के ठीक परिभाषित समूहों की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। किसी व्यक्तिगत समूहों की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। दूसरा देखते हैं प्रोफेसर चैम्बरलिन के अनुसार। प्रोफेसर चैम्बरलिन के अनुसार विशिष्ट अथवा सूक्ष्म अर्थशास्त्र पूर्णतया व्यक्तिगत व्याख्या पर आधारित है तथा इसका संबंध अंतर्वैयक्तिक संबंधों से भी होता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि सूक्ष्म अर्थशास्त्र का मतलब ही होता है कि किसी व्यक्तिगत अध्ययन के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। ये पूर्णतया व्यक्तिगत होता है या किसी एक छोटे समूह, फर्म या उपभोक्ता के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। अब समझते हैं व्यापक अर्थशास्त्र क्या है। मैक्रो Economics. मैक्रो का मतलब होता है बड़ा, व्यापक। इसमें संपूर्ण अर्थव्यवस्था से संबंधित समूहों जैसे राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय बचत, राष्ट्रीय विनियोग या नेशनल इन्वेस्टमेंट भी कहते हैं, नेशनल इन्वेस्टमेंट, कुल रोजगार, कुल उत्पादन व सामान्य कीमत स्तर आदि का अध्ययन किया जाता है। मैक्रो Economics का मतलब यह है कि जो हम अर्थशास्त्र का अध्ययन करते हैं उसे व्यापक रूप से अध्ययन करें, पूरे राष्ट्रीय रूप से लेकर चलें कि कुल उत्पादन कितना हुआ, कुल बचत कितना है, प्रति व्यक्ति आय कितना आ रहा है, इसका जो अध्ययन करते हैं ये एक व्यापक अर्थशास्त्र के अंतर्गत आता है। देखते हैं कि कुछ अर्थशास्त्रियों ने इसकी भी परिभाषा दिया है। प्रोफेसर बोल्डिंग के अनुसार समष्टिगत आर्थिक सिद्धांत अर्थशास्त्र का वह भाग है जो अर्थशास्त्र के कुल औसत तथा कुल समूहों का अध्ययन करता है।
दूसरा, गार्डनर एकले के अनुसार इन्होंने बताया कि समष्टिगत अर्थशास्त्र का सिद्धांत इस प्रकार के तत्वों से है जैसे किसी अर्थव्यवस्था का कुल उत्पादन, उनके साधनों का किस प्रकार उपयोग हो रहा है, राष्ट्रीय आय का आकार अथवा सामान्य कीमत स्तर को ही हम क्या कहते हैं, व्यापक अर्थशास्त्र। तो इस प्रकार से एक डिफिनीशन में अगर हम देखें तो व्यापक अर्थशास्त्र का मतलब होता है, माइक्रो Economics का मतलब होता है कि हमें राष्ट्रीय स्तर से या राज्य स्तर से अर्थव्यवस्था का अध्ययन करना है कि प्रति व्यक्ति आय क्या है, कुल जीडीपी कितना है, कुल उत्पादन कितना हुआ, कुल उपभोग कितना हुआ। अब हम समझते हैं कि सूक्ष्म अर्थशास्त्र के क्षेत्र कौन-कौन से हैं। सूक्ष्म अर्थशास्त्र के क्षेत्र, इससे हम ये समझते हैं कि अर्थशास्त्र को कैसे सफल बनाया जाए। वैसे Economics स्टडी का हमारा उद्देश्य यही है कि इससे हम ये समझते हैं कि अर्थशास्त्र को कैसे सफल बनाया जाए। इसमें पहले हम ध्यान देते हैं उत्पादन, प्रोडक्शन पर। आपके पास जितना भी उपलब्ध संसाधन है, अवेलेबल रिसोर्सेज हैं, उनका उपयोग करके उन्हीं से हम ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन करने की कोशिश करते हैं। दूसरा, उपभोग, कंजप्शन। कंजम्पशन सिर्फ उत्पादन करने से आपको आर्थिक सफलता नहीं मिलने वाली है, बल्कि उत्पादन को लोगों तक पहुंचाना है जिससे पूरा उत्पादन कंज्यूम हो सके और जो भी उत्पादन हम लोगों को दे रहे हैं वे इससे सेटिस्फाई भी हों, संतुष्ट भी हों कि उत्पादन अच्छा है, तभी हमारा पूरा उत्पादन कंज्यूम हो पाएगा। इसमें हमें सीमांत उपयोगिता ह्रास के नियम को भी ध्यान में रखना है कि लोगों को किस प्रकार की सामग्री की आवश्यकता है, किस क्वालिटी की सामान को लोग पसंद कर रहे हैं, ये चीज़ें हमें ध्यान में रखना है। तीसरा पॉइंट है वितरण। इसके अंतर्गत कुल लागत या लाभ का व्यक्तिगत वितरण करते हैं। हम कोई भी चीज़ उत्पादित कर रहे हैं तो उसमें कुल लागत हमारा कितना आया है उसका आकलन करते हैं। इसके बाद हेडिंग है व्यापक अर्थशास्त्र का क्षेत्र। व्यापक अर्थशास्त्र के क्षेत्र में हमने ये देखा कि माइक्रो Economics पूरी अर्थव्यवस्था का एक बड़ा चित्र लेता है। व्यापक अर्थशास्त्र में जो अर्थव्यवस्था है ये व्यापक होता है। इसके अंतर्गत जीडीपी जिसे हम सकल घरे घरेलू उत्पाद कहते हैं, राष्ट्रीय आय, मूल्य सूचकांक, उत्पादन, विदेशी विनिमय, राष्ट्रीय बचत आदि तथ्यों का अध्ययन किया जाता है। अगले हेडिंग है सूक्ष्म अर्थशास्त्र के लाभ। सूक्ष्म अर्थशास्त्र के क्या लाभ होते हैं इसको देखते हैं। जैसे पहला, नीति निर्धारण में महत्वपूर्ण, क्योंकि चूँकि माइक्रो Economics सूक्ष्म अर्थशास्त्र के अंतर्गत हम व्यक्तिगत अध्ययन करते हैं तो नीति निर्धारण में वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। दूसरा, इसके द्वारा अधिकतम उपयोगिता को आसानी से प्राप्त किया जा सकता है, अतः यह आर्थिक दशाओं की जांच में भी सहायक है। तीसरा, यह व्यावसायिक उपक्रमों के संबंध में सहायक होता है। चौथा, यह उन स्रोतों का भी विश्लेषणात्मक अध्ययन करता है जो अर्थव्यवस्था को निर्मित करने वाले विभिन्न घटकों से संबंधित होती हैं, जैसे आय, व्यय, उपभोग एवं विनियोग आदि। व्यापक अर्थशास्त्र के लाभ। पहला पॉइंट है आर्थिक विकास एवं नियोजन में, दूसरा आर्थिक नीतियों के निर्माण में, तीसरा मौद्रिक समस्याओं के विश्लेषण में। ये व्यापक अर्थशास्त्र के लाभ हैं। इस प्रकार हमने देखा कि अर्थशास्त्र का जो पहला टॉपिक है, हमारा पहला लेसन है, उसके अंतर्गत अर्थ, परिभाषा, प्रकृति, क्षेत्र, ये चार हेडिंग थे जिनको हमने दो वीडियो के माध्यम से समझ लिया है और इसका पीडीएफ भी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। इस प्रकार ये टॉपिक समाप्त होता है और यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को इसका फ़ायदा मिल सके। इसके अगले पार्ट में, वीडियो थर्ड में, हम अगले चैप्टर के विषय में कुछ टॉपिक लेकर आएंगे।